हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Dilip kumar sharma और आप देख रहे हैं Gk with dilip। आज मैं आपके लिए अंतरिक्ष से जुड़े Part 4 वीडियो को लेकर आया हूं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आर्यभट्ट किस प्रकार का उपग्रह था? इस प्रश्न का उत्तर है वैज्ञानिक। अगला प्रश्न है, स्वदेश निर्मित भारत का दूसरा उपग्रह कौन सा था? इस प्रश्न का राइट आंसर है भास्कर 1। अगला प्रश्न है, भास्कर 1 किस प्रकार का उपग्रह है? इस प्रश्न का उत्तर है पृथ्वी पर्यवेक्षक। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारतीय भूमि से भारतीय प्रक्षेपण यान द्वारा प्रक्षेपित प्रथम भारतीय उपग्रह कौन सा था? इस प्रश्न का राइट आंसर है रोहिणी आर एस वन। अगला प्रश्न है, भारत का पहला प्रायोगिक भूस्थैतिक संचार उपग्रह कौन सा है? इस प्रश्न का राइट आंसर है एप्पल। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारत का प्रथम संचार उपग्रह केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? इस प्रश्न का राइट आंसर है आरवी, जो कि पूना में है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला सैनिक उपग्रह कौन सा है? इस प्रश्न का राइट आंसर है टी ई एस। अगला प्रश्न है, भारत का पहला मौसमी उपग्रह कौन सा है? इस प्रश्न का राइट आंसर है मैटसेट कल्पना 1। अगला प्रश्न है, भारत व दुनिया का पहला एजुकेशनल सैटेलाइट कौन सा है? इस प्रश्न का राइट आंसर है एजुसैट। अगला प्रश्न है, भास्कर 1 उपग्रह का डिजाइन व निर्माण किसने किया था? इस प्रश्न का राइट आंसर है इसरो। भारत द्वारा प्रक्षेपित पहले रॉकेट का नाम क्या था? इस प्रश्न का राइट आंसर है नाइक एपास। अगला प्रश्न है, नाइक एपास रॉकेट का प्रक्षेपण किस तिथि को किया गया था? इस प्रश्न का उत्तर है 21 नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी को। अगला प्रश्न है, नाइक एपास रॉकेट का प्रक्षेपण कहाँ स्थित रॉकेट प्रक्षेपण केंद्र से किया गया था? इस प्रश्न का राइट आंसर है थुम्बा। अगला प्रश्न है, नाइक एपास रॉकेट का निर्माण किस देश द्वारा किया गया था? इस प्रश्न का राइट आंसर है यूएसए। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारत में विकसित पहला रॉकेट कौन सा था? इस प्रश्न का राइट आंसर है रोहिणी 75।
अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।